वीडियो शुरू करने से पहले कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद। हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार मानव शरीर किन पांच तत्वों से बना है? आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। इन पांच तत्वों के बाद पृथ्वी से औषधि का निर्माण होता है। औषधि से अन्न, अन्न से जीवन और जीवन से सृष्टि की रचना होती है। पंचतत्व पूजा में भगवान सूर्य को आकाश तत्व, भगवान गणेश को जल तत्व, देवी दुर्गा को अग्नि तत्व, भगवान शिव को पृथ्वी तत्व और भगवान विष्णु को वायु तत्व माना गया है। धार्मिक ग्रंथों में जिक्र है कि पांच देवताओं की पूजा करने से सारे कार्य निर्विघ्न संपन्न होते हैं। हमारा शरीर इस जगत का ही हिस्सा है और उसे पृथ्वी कहते हैं और इसी से हमारा भौतिक शरीर बना हुआ है। लेकिन जब तक अन्य तत्व सम्मिलित नहीं होते हैं तब तक इसमें प्राण नहीं आते हैं। जिस तरह किसी चीज के निर्माण में भिन्न भिन्न चीजों की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार जीव जंतुओं के निर्माण में भी पृथ्वी से अलग चार अन्य चीजों की भी आवश्यकता होती है। यह तत्व असीम सहनशीलता का घोतक है और इससे मनुष्य धनधान्य से परिपूर्ण होता है। इसके प्रति त्रुटि होने से लोग स्वार्थी हो जाते हैं। जल वैदिक एवं वैज्ञानिक दृष्टिकोण के अनुसार जल ही मनुष्य जीवन का सबसे अहम हिस्सा है। मनुष्य के शरीर में लगभग 70% जल मौजूद है। उसी तरह जिस तरह धरती का 3/4 हिस्सा जल से भरा हुआ है। यह जल व्यक्ति के खून और शरीर दोनों में है। तभी कहते हैं कि अन्न के बिना कुछ दिन तक जीव जंतु जीवित रह सकते हैं, लेकिन जल के बिना नहीं है। जल तत्व शीतलता प्रदान करता है। इसमें विकार आने से व्यक्ति की सौम्यता कम हो जाती है। अग्नि की उत्पत्ति जल से मानी जाती है। जिस तरह जल हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है, उसी तरह अग्नि भी ऊर्जा के रूप में शरीर में विद्यमान है। अग्नि तत्व ऊष्मा, शक्ति, ऊर्जा और ताप का प्रतीक है। हमारे शरीर में जितनी गर्माहट होती है वह अग्नि तत्व के कारण ही है। यही तत्व अधिकांश रूप से शरीर को निरोगी रखता है। इससे बल और शक्ति प्राप्त होती है। यह तत्व विचार शक्ति में सहायक बनता है और मस्तिष्क के भेद अंतर परखने वाली शक्ति को सरल बनाता है। यदि इसमें त्रुटि आ जाए तो हमारे सोचने की शक्ति का ह्रास होने लगता है।
वायु। धरती पर जीवन के लिए वायु को सबसे महत्वपूर्ण तत्व बताया गया है। माना जाता है कि वायु की उत्पत्ति के कारण ही अग्नि की उत्पत्ति होती है। हमारा शरीर जब तक प्राणवायु लेता है तभी तक वह जीवित रहता है, अन्यथा वायु के निकल जाने से शरीर में निर्जीव हो जाता है। यह धरती, पेड़, पौधे, पशु पक्षी सभी के लिए प्राणवायु आवश्यक होती है, इसलिए वायु को ही आयु भी कहा गया है। यह तत्व मानसिक शक्ति तथा स्मरण शक्ति की क्षमता को पोषण प्रदान करता है। अगर इसमें विकार आने लगे तो स्मरण शक्ति कम होने लगती है। आकाश तत्व में पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु यह सभी चार तत्व विद्यमान हैं। आकाश ही आत्मा का वाहक है और sadhna के लिए सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। जिस तरह आकाश अनंत है, उसी तरह मन की भी कोई सीमा नहीं होती है। इसलिए आकाश तत्व को भौतिक रूप से मन कहा गया है। आकाश में बादल भी आते हैं, धूल भी उड़ती है और रोशनी भी होती है। जैसे मन में सुख, दुख और शांति के भाव उत्पन्न होते हैं। यह तत्व शरीर में आवश्यक संतुलन बनाए रखने का कार्य करता है। इसमें विकार आने से हम शारीरिक संतुलन खोने लगते हैं। पंचतत्व में विलीन। हिंदू धर्म के अनुसार किसी भी जीवित प्राणी की मृत्यु के बाद उसके शरीर से आत्मा निकलकर परमात्मा से मिल जाती है और उसका पंचतत्वों से बना शरीर अंत में परमात्मा में ही मिल जाता है। भगवान में ही पंचतत्वों का निवास है। मान्यता है कि भगवान शब्द में ही पंचतत्वों का राज छुपा हुआ है। जैसे भ से भूमि, ग से गगन, व से वायु, अ से अग्नि, न से नभ या आकाश। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।